Agreement में छोटी सी गलती रह गई थी। हाँ, मैंने बाद में सब कुछ ठीक कर लिया था।
तेरी शादी की बहुत चिंता हो रही है बेटा।
आप लोग मेरी शादी की फिक्र मत कीजिए, वक्त आने पर सब ठीक हो जाएगा। हम लोग यहाँ से जा रहे हैं। हाँ, वहाँ पहुँचने पर फोन करूंगा। चाची, चाचा जी से भी कहना कि चिंता न करें, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। फिर से फोन करूंगा।
बजेगा इसका बैंड।
आप कोई मामूली आदमी नहीं हो भाई।
अच्छा, रखता हूँ।
अरे भाई, वो तो चुपचाप चला जा रहा है।
जब उसे पता चलेगा तो उसके होश उड़ जाएंगे। हमारा एग्रीमेंट इसी में होना चाहिए। ये क्या माजरा है? ये हमारी फोटो लेकर क्यों घूम रहा है? ये ब्रीफकेस उसी का है ना?
अरे सर,
अरे अरे, क्या हुआ, क्या हुआ, क्यों मार रहे हैं इन्हें?
These bloody thieves tried to steal my briefcase. I don't know why.
क्या? अरे मुन्ना, ये क्या कह रहे हैं?
इन्होंने इनका सूटकेस चुरा लिया।
हाँ, इनका सूटकेस वापस कर दीजिए। अरे सर, रुकिए रुकिए रुकिए, ये क्या कर रहे हैं आप?
Idiots, you have taken 2 crore loan from our bank. If you don't pay, I will put you all in jail.
समझ में आया क्या कह रहा था?
2 करोड़ रुपए उठाए हैं, अगर वो नहीं भरे तो जेल में डाल देंगे। स्कॉन्ड्रल्स, स्कॉन्ड्रल्स मतलब बदमाश, धोखेबाज, यही कहा उसने।
ट्रांसलेशन अच्छा कर लेता है, कमीना बदमाश कहीं का। चल भाग।
सर, आपके नाक में ज्यादा दर्द तो नहीं है?
पकड़ी, भाग यहाँ से।
इससे तो बातें करना बेकार है।
अरे Venkatesh का ब्रीफकेस समझ के उठाया ना, मुझे कैसे पता चला ये सोच रहे हो? क्या कहा था उसने? भगवान का नाम लेकर उसके साथ जो भी धोखा करेगा वो पछताएगा।
Everybody here, ladies and gentlemen, now watch this. This is the Coke and this is the glass. Now see this. Abracadabra, abracadabra, abracadabra.
अरे वाह, क्या बात है। अरे ताली बजाओ यार, कलाकार ने कला दिखाई है। बहुत बढ़िया छोटे, बहुत बढ़िया।
पता है, मेरे पति तो मर गए थे, मेरे इस बेटे ने उन्हें जादू से फिर से जिंदा कर दिया था।
जाकर अनाउंसमेंट रूम में सबको बता दो।
What the matter? Why are you shouting on my mom?
मैं कहां चिल्ला रहा हूं यार?
प्रसाद जी, ट्रेन निकल जाएगी, आप लोग आ रहे हैं, हम लोग आगे निकल जाएं, आप लोग बाद में आएंगे। बताइए।
चप्पल निकाल के मारूंगा। हमारे साथ जो लोग आ रहे हैं वो साधारण लोग नहीं है, इंतजार नहीं कर सकते। यहीं रुको। ए सुरेश,
ये लीजिए मॉम।
कितनी देर लगा दी, कहाँ थी अब तक?
सॉरी आंटी जी।
अरे जाने दो बेटा, सॉरी क्यों कह रही हो, बिन बाप की बच्ची हो। ये ट्रेन नहीं दूसरे से चले चलेंगे। चलो आओ।
अरे अरे uncle, you are so sweet. Let's go.
लाओ लाओ मुझे दे दो, मैं ले जाऊंगा, तुम लोग जाओ। हाँ। क्यों रे, पूजा पर क्यों भड़क रही थी?
भड़की जी?
चुप रहे मोटू, और तुम ये सामान लेकर जाओ, खाना हजम हो जाएगा।
मैजिक, मैं मैजिक।
तेरे पापा ने ये सारा सामान लाने के लिए कहा है, चलो जल्दी चलो।
ओह my God, ऐसे इंसान को तुम कैसे झेल रही हो?
मेरी किस्मत ही फूटी है।
Excuse me, can you help me?
चलो हम ले चलते हैं।
अरे आप क्यों उठा रही हैं? मुझे दीजिए, आप जाइए, मैं ले आता हूँ, जाइए।
Thank
you brother.
देखो छोटू, औरतों की इज्जत करना हमारे देश की परंपरा है। जो औरत की इज्जत नहीं करता वो मर्द नहीं है।
Oh Venkatesh, you touch my heart forever and ever. You are my friend.
Same here bro.
Uncle ji, in holidays के लिए मेरे दोस्तों ने काफी कुछ सोच रखा था और मैं इन्हें ये कहकर लाई हूँ कि प्रसाद अंकल के यहाँ बहुत एंजॉय करेंगे। अब आप क्या करेंगे मैं कुछ नहीं जानती।
Don't worry बेटा, तुमको अगर प्रोग्राम बोरिंग लगे तो शॉपिंग कर लेना, ये भी बोरिंग लगे तो हमने कलाकारों को बुलाया है, वो एंटरटेन करेंगे।
यहाँ भी कर सकते हैं क्या?
कहीं भी कर सकते हैं बेटा।
क्या भाई, आप तो अपनी भांजी को राजकुमारी की तरह ट्रीट कर रहे हैं।
राजकुमारी की तरह नहीं गधे, वो राजकुमारी ही है, करोड़ों रुपए की चिड़िया है। अगर वो चाहे तो हमारी बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकती है।
वो देखो क्या
क्या है। हाँ सर, ऐसे एंजॉय कर रहे हो जैसे अपने पैसों से टिकट लेकर घूम रहे हो।
तो मैं क्या करूं सर?
अपना टैलेंट दिखाओ यार।
अरे ऐसे मौके का ही तो मुझे इंतजार था। अरे शुरू करते हैं, चलो बैठो। अब मैं तुम्हें जबरदस्त क्लासिकल गाना सुनाता हूँ, बहुत रियाज किया है। शुरू करूँ क्या?
शुरू करो।
बाराना बाराना दूर सनम हो गए हम तुमसे बाराना।
अरे बंद कर, पीछे जाओ।
ठीक है सर, ले पकड़ रहे।
अरे Venkatesh dream girl के ऊपर तुमने गाना लिखा था ना?
sir, हाँ सर।
तो गाओ ना उसे।
गाऊंगा सर, वो वक्त भी आ गया है। चाचा जी एक गुड न्यूज़।
क्या है बेटा?
मुझे मेरी ड्रीम गर्ल मिल गई।
अच्छा, कौन है वो लड़की?
उसका नाम पूजा है, बहुत ही अच्छी लड़की है। हमारे ऑर्गेनाइजर प्रसाद जी है ना, ये उनकी भांजी है। मैं शादी करूंगा तो उसी से करूंगा, ये मैंने तय कर लिया है।
तूने तो तय कर लिया, लेकिन वो लड़की तुझे पसंद करती है क्या?
ऐसा मत कहिए चाचा जी, आप कुछ ज्यादा ही सोचते हैं। वैसे भी वक्त कम है। एक काम कीजिए, कला मंदिर जाकर मेरा नाम बताइए और उससे शादी के कपड़े और जेवर खरीद लीजिए, मेरे नाम से डिस्काउंट मिलेगा।
अरे भाई ये इंडिया नहीं है।
अरे सुनो यार, समझ लो Venkatesh जाल में फंस गया।
कैसे?
वो मेरी भांजी से प्यार करता है।
इस तरह से तो आप फंस जाएंगे ना भाई।
लेकिन मेरी भांजी उसे प्यार नहीं करती ना। मैं अपनी भांजी से कहूंगा उसके साथ प्यार का नाटक करे और उसके बाद उसे खूब नचाऊंगा।
ये आइडिया बहुत अच्छा है।
परफेक्ट। प्रसाद का आइडिया है।
ये सब क्या है? वो तो यहाँ प्रोग्राम के सिलसिले में आया है, उसके साथ खेल क्यों खेल रहे हैं?
क्यों रे मुन्ना, तूने सब सुन लिया क्या?
हाँ।
मोबाइल दूसरा ले लो।
मेरी यादें हैं सर।
ये तुम्हारी बच्ची की फोटो है क्या?
हाँ सर।
तुम्हें तुम्हारी बच्ची की कसम, अपना मुंह बंद रखना, फोन संभाल कर रखो। चलो।
एक नंबर का कमीना है, मेरी बच्चे की कसम दिलवा दी।
What? मैं और उसकी ड्रीम गर्ल?
इतना ही नहीं बेटा, उसने घर वालों से शादी की बात भी कर ली है।
वो पागल है क्या?
बस यही समझ लो बेटा, ऐसे लोग किसी के जज्बात की परवाह नहीं करते। फर्ज करो अगर तुम भी उसके साथ ड्रीम गर्ल का नाटक करती हो तो उसके दिल की सारी फीलिंग्स ग्राफिक में बदलकर बाहर आती रहेंगी और हम लोगों को मजा आता रहेगा।
अपनी खुशी के लिए दूसरों के जज्बातों से नहीं खेलना चाहिए। अब छोड़िए।
यही तो तुम लोगों की प्रॉब्लम है, एंटरटेनमेंट चाहिए कहती हो और अच्छा आइडिया बताने पर कोऑपरेट नहीं करती। अब तुम ही इसे समझाओ ना।
ए पूजा, बहुत मजा आएगा, चलो ना शुरू करते हैं गेम।
लेकिन उस बेचारे को
देखो, हम यहाँ मस्ती करने आए हैं तो मस्ती ही करते हैं।
और नहीं तो क्या।
दिन तक दिना दिन तक दिना दिन धा।
ताक धिना धिन ताक धिना धिन ताक धिना धिन धा।
ए रुको, She is पूजा प्रसाद, मेरी भांजी।
नमस्ते।
हाय।
<laughs> Venkatesh बाबू, तुम्हारा गाना सुनते ही तुम्हारी फैन हो गई। तुमसे बात करने के लिए जिद करके बैठी थी, इसीलिए तुम्हारे पास ले आया।
हाँ?
अगर तुम्हें ऐतराज ना हो तो।
अरे मुझे क्या एतराज होगा, बोलिए।
अंकल जी चाहिए ना?
Pooja, I got it. बच्चा लोग, तुम लोग रेस्टोरेंट में जाकर आराम से बात करो।
वो आपको मुझसे बात करनी थी।
Yeah, you know Venkatesh, today is the most memorable day in my life and I don't think I'll ever forget this day. Anyway, are you married?
Yes yes.
What? आपकी शादी हो चुकी है?
ये किस गधे ने कहा आपसे?
आप ही ने तो अभी कहा था।
ओह <laughs> मेरा ध्यान कहीं और था, इसलिए शायद गलती से निकल गया होगा। अब होशो हवास में कहता हूं मेरी शादी नहीं हुई है,
हाँ, thank you God. इनकी शादी नहीं हुई तो तुम क्यों खुश हो रही हो? हमारी तो समझ में नहीं आ रहा।
मगर मैं समझ गया।
बताइए तो mister Venkatesh, how old are you?
आपकी उम्र कितनी है?
उम्र तो ठीक ही है, बस 19-20 का लफड़ा है।
इसका क्या मतलब हुआ?
माँ बाप ने रिकॉर्ड सही नहीं रखा, लेकिन एक बात मुझे पता है, मेरी 10वीं के एग्जाम के दिन ही दिल तो पागल है रिलीज हुई
दिल तो पागल है रिलीज हुई थी या दिल जले?
है। अरे कहाँ दिल तो पागल है और कहाँ दिल जले, कहाँ दोनों का मुकाबला कर रही हो तुम। चलो छोड़ो, दिल तो पागल है दिल दीवाना है, मतलब उस हिसाब से 27-28 का रहूंगा मैं।
ओह, पर आप तो काफी जवान हैं। इसका सीक्रेट क्या है?
अरे ये तो गड़े मुर्दे उखाड़ रही है। सीक्रेट ऐसा कुछ भी नहीं, जस्ट फूड हैबिट्स। मैं अपने गुरु से राय लेता हूँ और अपने पड़ोसी से भी।
अपने गुरु से?
वो अपने खाने पे बहुत ध्यान देते हैं। उदाहरण के लिए कच्ची भाजी, कच्ची मच्छी, कच्चे बादाम, कच्चे काजू, कच्ची मसूर की दाल, कच्ची तुअर की दाल, कच्ची उड़द की दाल। ज्यादातर कच्ची चीजें ही खाते हैं।
तो ये बात है।
हाँ, और नंबर 2, वक्त पर खाना। एक मिनट। <laughs> इस समय पिसा हुआ ड्राई फ्रूट चबाना चाहिए। मैं कोई भी चीज मिस नहीं करता।
ओह,
अगर तुम लोग मुझे फॉलो करोगी तो हमेशा तरोताजा रहोगी।
यानी कि बिल्कुल आपकी तरह, राइट?
<laughs>
आपसे बात करके लगता है कि बस बातें करते ही जाऊं।
अब बातें बंद करो वरना अंकल गुस्सा करेंगे। अब चलो यहाँ से,
बड़ी प्यारी हैं आप।
चलो चलो, ठीक है।
चलो चलो,
हाँ?
Okay Venkatesh, see you later, bye bye bye.
<laughs> Okay bye bye bye.
Bye.
अच्छा बाय, सुनिए। <laughs>
Venkatesh, मुझे बुलाया क्या?
नहीं तो
ओह, मुझे ऐसा लगा तुमने बुलाया, सॉरी, बाय।
बाय।
<laughs>
जो भी तुम्हें नजर आ रहा है या जो भी तुम्हारे दिल को महसूस हो रहा है वो कोई मामूली एहसास नहीं है। ऐसे एहसास और ऐसे रिश्ते को ही प्यार कहते हैं, जो इंसान की जिंदगी का एक अहम हिस्सा है।
दिल दीवाना खो गया, प्यार हो गया रे।
प्यार हो गया रे,
दिल बेचारा दिल से हारा गया काम से रे।
गया काम से रे।
और सोचा भी नहीं था वो ही हो गया रे।
हमें पता चल गया तुम्हारी ड्रीम गर्ल पूजा ही है ना।
अरे नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है।
शर्मा रहा है, शर्मा रहा है, बहुत चालू है।
मेरी 10वीं की परीक्षा के वक्त दिल तो पागल है फिल्म रिलीज हुई, मतलब 26, 27 और कच्ची सब्जियां कच्ची मछलियां। नंबर 2, टिक टिक टिक, वक्त पर खाना खाना चाहिए। मैं अपनी जिंदगी में इससे पहले कभी इतना नहीं हंसी हूँ अंकल जी।
अगर तुम लोग इसी तरह मुझे कोऑपरेट करती रहोगी तो आगे भी हम बहुत एंजॉय करेंगे।
पहली बार जब तुम्हारी आंखों से मेरी आंखें मिली तो मेरी नस नस में एक लहर सी दौड़ गई। मैं तुम्हारी ओर अपने आप खींचता चला गया। हर घड़ी हर लम्हा बस तुम्हारी यादों में खोता रहा। तुम्हारी एक ही छुअन से मेरी सांसें थमने लगी, दिल जोरों से धड़कने लगा। हर जगह बस तुम ही तुम नजर आने लगी। जिस प्यार के लिए मैं तड़प रहा था उसे अपनी आंखों के सामने देखकर मुझे ऐसा लगा जैसे जैसे मेरी जिंदगी में दुनिया भर की खुशियां सिमट आई हैं। मेरे प्रियतमा।
Venkatesh.
हाँ? हाँ,
सॉरी, तुम्हें डिस्टर्ब तो नहीं हुआ?
नहीं सर, कहिए ना।
क्या कहूँ वेंकी, जब से पूजा तुमसे बात करके आई है वो अपने ही धुन में रहती है, हमेशा खुश दिखाई देती है। क्या कहा तुमने?
हमें पता है इसने क्या कहा होगा। मैं पंछी तेरे प्यार में पागल, मैं पंछी
चुप रहो तुम दोनों।
सर मैं आपसे अकेले में बात करना चाहता हूँ।
अकेले में क्यों? ये अपने ही आदमी है।
सर ये फैमिली मैटर है।
फैमिली मैटर है मतलब बात बहुत दूर तक पहुँच चुकी है।
Keep quiet, मुझे बात करने दोगे क्या? जाओ यहाँ से।
मैं पंछी तेरे प्यार में पागल।
Hi bro, can I show
ये मैजिक अपने पास रखो और दफा हो जाओ, डिस्टर्ब करने आ गया।
What dad?
ये पराया नहीं सर, अपना ही बच्चा है।
ठीक है बोलो।
सर वो मैंने अपनी ड्रीम गर्ल के बारे में बताया था ना, जिसके लिए मैंने गाना भी गाया था, वो और कोई नहीं, आपकी भांजी पूजा है।
Venkatesh.
सर गुस्सा मत कीजिए, मेरी बात शांति से सुनिए।
शांति से क्या सुनना? मेरी भांजी तुम्हारी ड्रीम गर्ल कैसे हो सकती है?
इसके पीछे एक वजह है प्रसाद जी। पूजा को जब पहली बार रेलवे स्टेशन पे देखा तो लगा वही मेरी ड्रीम गर्ल है, पर यह बात मैंने अपने दिल में दबा दी। पर आज जब मैंने उससे बात की तो मुझे लगा वो भी मुझसे प्यार करती है। तब मैंने ये बात आपको बताने का फैसला किया।
जब सिर पे प्यार का बुखार चढ़ता है ना तो लड़की की हर हरकत प्यारी नजर आती है, लेकिन जब सच्चाई सामने आती है तो लड़कियों को बुरा भला कह के उन्हें कोसते हैं।
ओह डैड, नेगेटिव बातें मत करो। Venkatesh is a nice guy, इसका लव जरूर कामयाब होगा।
कहते हैं बच्चे भगवान का रूप होते हैं। अगर आपको ऐतराज ना हो तो बाकी सब मैं संभाल लूंगा।
अगर तुम्हारा प्यार सच्चा है तो मुझे भला क्या ऐतराज हो सकता है? I wish all the best.
Thank you sir.
Venky, cheer up man, you gonna make it.
अगर आपको ऐतराज ना हो तो मैं सब संभाल लूंगा।
भाई वहाँ देखो,
बकरा number 2।
Today is the most memorable day in my life, Shekhar.
Me too.
And your chain, so stylish. Can we dance?
Single leg dance.
Oh, you dance on a single leg?
That's my specialty.
मेरी dream girl.
I can do classical dance.
Great. Wow.
You want to see?
That's really great.
Oh, bye.
Bye. Bye. Bye.
ये क्या भाई, आपने तो कहा था कि आपकी भांजी Venkatesh से प्यार करती है, तो फिर वो शेखर से चोंच क्यों लड़ा रही थी?
हाँ यार, यही तो मेरी समझ में नहीं आ रहा।
लेकिन मैं समझ गया भाई, आपकी भांजी बहुत पैसे वाली है। उसने प्रैक्टिकल सोचा होगा कि Venkatesh उसके लायक नहीं है, इसीलिए उसने पार्टी बदल दी।
और नहीं तो क्या, जो लड़की फॉरेन में पढ़ी लिखी है उसे काउबॉय की तरह शेखर पसंद नहीं आएगा तो क्या Venkatesh पसंद आएगा?
हाँ पर क्या करें, Venkatesh बहुत सेंसिटिव है। अगर उसे ये बात पता चली तो उसका दिल टूट जाएगा। हो सकता है वो अपना संतुलन भी खो दे और पागल हो जाए, कहीं वो आत्महत्या ही ना कर ले। मुझे इसी बात का डर है।
ये आप क्या कह रहे हैं Prasad ji? Are you sure?
हाँ शेखर, मेरी भांजी जो तुम पर जान छिड़कती है वो प्यार के सागर में डूब चुकी है। मैं उसे बचाने गया तो कहने लगी अगर शेखर बचाने आएगा तभी बाहर निकलूंगी।
इश्क विश्क प्यार व्यार Venkatesh के साथ, और जान मैं दूं? अरे उसी को भेजो, मैं चला।
अरे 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 पगले, तुझे सताने के लिए ही उसके साथ प्यार का नाटक कर रही है।
What do you mean?
एक आशिक के साथ गाना बजाना मजाक मस्ती तो चलती रहती है।
खामखा मैं उसे गलत समझता रहा।
जल्दी से कूद जा।
क्या सर, कूदना जरूरी है? पता नहीं कितना गहरा होगा।
देखो शेखर, प्यार की गहराई किसी को पता नहीं होती, फिर भी लोग कूदते हैं, तो तुम भी कूद जाओ। अपना पासपोर्ट दे दो।
पासपोर्ट से क्यों सर? अरे, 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 अरे मुझे तैरना नहीं आता।
अरे उसे तैरना नहीं आता, वो मर जाएगा।
वो मर जाएगा तो हम फंस जाएंगे। अब क्या करें?
ए शेखर, ये पकड़।
बचाओ।
हम निकल लेते हैं यहाँ से। चलो
चलो चलो चलो। Thanks भाई, टू सेव my life.
चुप। पूजा मुझसे प्यार करती है तो तुम आत्महत्या करोगे?
नहीं, मैं उसके लिए नहीं कूदा था।
बात मत करो, कुछ नहीं सुनना मुझे। अरे आज जो तुम कर रहे थे उस पर कल पछताना पड़ेगा।
तो अभी से पड़ रहा है।
सुन, जो हुआ उसे भूल जाओ, उसे दिल पर मत लो।
हा?
वैसे पूजा कहाँ है?
मुझे नहीं पता।
ठीक है, मैं उसे ढूंढ लूंगा, तुम ख्याल रखना।
वो सब के सब मेरा विसर्जन कर रहे थे। एक बार मिल जाए तो किसी को छोड़ूंगा नहीं मैं।
पूजा जैसी खूबसूरत लड़की ऐसे फटीचर से प्यार करेगी, वो सोच भी कैसे सकता है?
अगर वो ऐसा सोचते तो हम उनसे खेलते कैसे भाई?
कैसे लोग हो तुम? तुम पर भरोसा करके हम लोग यहाँ पर आए और तुम हम लोगों के साथ ऐसा कर रहे हो। रुको, मैं अभी पुलिस को बताता हूँ।
जाओ बताओ, बता दो। उन्होंने मेरा पासपोर्ट भी फाड़ के फेंक दिया है, ये भी बता दो।
What are you talking?
इस देश में जो बिना पासपोर्ट के घूमता है ना, उसे पुलिस कुत्ते की तरह मारती है। जाओ बता दो।
मैं किसी से नहीं कहूंगा सर, प्लीज मेरा पासपोर्ट दे दो।
काम पूरा होने के बाद दूंगा। Till then watch the game.
अरे यार,
Yes.
सुनो, Venkatesh को मजा चखाता हूँ।
हाँ।
क्या हुआ वेंकी?
सर देखिए ना, वो गिर गया, फिर भी उसे कितना मार रहा है।
पूजा को भी इसी बात का अफसोस है। हाँ, इसीलिए उसे सबक सिखाने के लिए तुम्हारा नाम लिखवाया है।
मुझे सबक सिखाने की क्या जरूरत है, भगवान है ना, वो जरूर नरक में जाएगा।
में तो बाद में जाएगा, पर अभी तुम अंदर नहीं गए तो पूजा हाथ से निकल जाएगी।
ये आप क्या कह रहे हैं सर?
और नहीं तो क्या यार, पूजा एक अमीर खानदान की लड़की है। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हें पसंद करे तो तुम्हें उसका दिल जीतना ही होगा।
सच में? लेकिन वो तो।
लेकिन वेकिन कुछ नहीं, तुम्हारा नाम वहाँ लिखा हुआ है, तुम नहीं जाओगे तो तुम्हें खुद लेके जाएंगे। बेहतर होगा तुम खुद ही चले जाओ।
नहीं सर, लेकिन सुनिए तो sir.
चलो आओ,
Yeah, come on, come on, come. Yeah. Are you ready? Come on.
बचा लेना प्रभु।
ए, what's wrong with him?
बेटा पूजा।
अरे अंकल जी, वो वहाँ क्यों चला गया?
अगर वो उससे जीत जाएगा तो तुम उस पर फिदा हो जाओगी, ये कहकर मैंने उसे उकसाया है।
अगर उसे कुछ हो गया तो?
<laughs> कुछ नहीं होगा बेटा, सिर्फ थोड़ा सा मार खाएगा। Enjoy the fun, come on.
Come on, next fight between you and you. Ready, go. Hey, come on. Yeah. Yeah, come on. Yeah.
अरे अरे अरे, छोड़ क्या कर रहा है? अरे मैं गिर जाऊंगा। अरे छोड़।
दीदी, बेचारा मार खा रहा है, हम उसे एंकरेज करेंगे तो वो उसे धो डालेगा। Come on Venky, come on, you can do it. दीदी तुम भी बोलो ना।
Come on Venky, you can do it.
Come on Venky, you can do it.
Come on Venky, you can do it. Come on Venky, you can do it. Yes!
Come on, आजा।
ये हुई ना बात। ओह क्या बात है, ये हुई ना बात। Yeah, yes, he is my friend. देखा ना दीदी, तुम्हारे एंकरेज करने से वेंकी कैसे जीत गया। That is power of love. Hi Venky, I am coming.
He is very sincere. हमने उसके साथ बहुत गलत किया है, अब आगे से ऐसा नहीं करेंगे।
बेटा पूजा, Venkatesh से खेलने का मेरे पास एक और आइडिया है।
और नहीं अंकल जी, उसके इमोशंस के साथ खेलकर मैंने अब तक बहुत बड़ी गलती की है। उसकी आंखों में देखकर मैं तुमसे प्यार नहीं करती और जो भी मैंने किया वो सब नाटक था, ये कहने की हिम्मत मुझ में नहीं है।
ठीक है बेटा, उसका दिल दुखाने का मेरा भी मकसद नहीं है, मैं कोई उसका दुश्मन थोड़ी हूँ। हाँ, मैं उसे बता दूंगा, तुम जाओ।
मैं बता दूं क्या भाई?
क्या कहा? कुत्ते की तरह मारेगा तुझे। देखा उस पहलवान की क्या हालत कर दी।
पर आपने तो कहा था।
कहने से क्या होता है? नेक्स्ट वीक जॉनसन को पैसे देने का वादा किया है, दूंगा क्या?
अब प्रसाद जी।
क्यों भाई वेंकी, कहां तक पहुंची तुम्हारी लव स्टोरी?
वही तो समझ में नहीं आ रहा सर, मेरे साथ हंसने खेलने वाली पूजा मुझसे बात किए बिना चली गई सर।
तुम्हारे पास आकर रो रही थी क्या? औरतों के दिल को पहचानना बहुत ही मुश्किल है। वो देखो पूजा जा रही है ना?
हाँ सर।
अगर वो चलते चलते तुम्हें मुड़कर देखती है तो तुम्हारा प्यार कामयाब हो जाएगा।
और अगर नहीं मुड़ी तो?
नहीं होगा।
आप मुझे डरा रहे हैं सर।
तो मैं क्या करूं यार, बहुत सी फिल्मों में ऐसा ही होता है।
इतनी सी बात है ना।
हाँ।
जय श्री कृष्ण।
सॉरी Venkatesh, पूजा ने मुड़कर नहीं देखा इसलिए तुम्हें बहुत अफसोस हो रहा होगा ना। तुम्हारा आत्महत्या करने का मन कर रहा होगा, दीवार पर सिर पटकने।
हाँ आ गई, आ गई, वो देखिए।
क्या हुआ?
कुछ नहीं, तुम जाओ, मैंने इसे समझा दिया, जाओ।
हाँ? <laughs> मुझे बहुत खुशी हो रही है सर।
मेरे पैर में कील घुस गई इसलिए, बहुत खुशी हो रही है।
क्योंकि मुझे मेरा प्यार जो मिल गया है।
इस मौके पर आज शाम को मेरी तरफ से party.
Oh you are so sweet sir. ये खबर मैं अपने घर वालों को देकर आता हूँ सर।
प्यार उसका कामयाब हुआ, पार्टी आप क्यों दे रहे हैं भाई?
अबे पार्टी कौन दे रहा है? हम पार्टी के नाम पर उसे खूब शराब पिलाएंगे, फिर कपड़े उतारकर फोटो खींचेंगे, वेबसाइट पर डालने की धमकी देंगे, अपने पैरों पर गिरने के लिए मजबूर करेंगे और उसे उसके प्रोग्राम का पेमेंट भी नहीं देंगे और बाद में उसकी फोटो वेबसाइट पर डाल देंगे।
उसे वापस दे दोगे,
प्रसाद सर बहुत अच्छे हैं, मुझे प्यार मिल गया इसलिए पार्टी दे रहे हैं।
मुझे डाउट है भैया।
बी पॉजिटिव यार।
तुम्हारा ग्लास कहाँ है यार?
अब मैं शराब नहीं पीता सर।
क्या तुम्हारे लिए तो प्लान बनाया है।
प्लान बनाया है
मतलब तुम्हारे लिए पार्टी रखी है और तुम पीने से मना कर रहे हो?
जिंदगी में एक बार पी थी, अब और नहीं।
ये भी पहली बार समझ के पी लो।
आप नहीं जानते, मेरे पीते ही सुंदर मास्टर जी, डॉक्टर साहब, जोसेफ अंकल सब सामने आते हैं।
क्या कह रहे हो? वो यहाँ कैसे आ सकते हैं?
पहली बार पी थी तब वो आ गए थे, इसलिए मैंने शराब पीना छोड़ दिया।
मैं तुम्हारे हाथ जोड़ता हूँ, तुम्हें पीना ही पड़ेगा।
अच्छा ठीक है ठीक है, मैं आपको कंपनी देने के लिए दूध पीऊंगा।
अरे हम दूध दही कहाँ से लेकर आएंगे यार? ठीक है जूस चलेगा क्या?
अरे जूस की तो 2-4 बोतल पी जाऊंगा।
जल्दी करना।
चिंता मत करो, मैं ऐसा मिलाऊंगा कि उसे पता नहीं चलेगा।
जल्दी कर।
जूस के अंदर दारू मिलाने का प्लान किसका?
हमारा प्लान जानना है या तुम्हें अपना पासपोर्ट चाहिए?
अपना प्लान अपने पास रखो तुम।
अपनी जगह पर जाकर बैठ जा, जा। <laughs> ये ले तेरा जूस।
Thank you sir, आप लोग भी शुरू कीजिए ना।
हाँ हाँ
हाँ हाँ।
क्या Venkatesh, दो चार बोतल पीऊंगा कह रहे थे, एक से ही आउट हो गए।
Good morning Sundar master ji.
Sundar master?
ए, कहा था ना पीने के बाद उसे नजर आते हैं।
Oh what Venkatesh, what happening?
हाँ।
आजकल क्या कर रहे हो?
शशिकला के बारे में आपसे कुछ बात करनी है।
कौन शशिकला?
आपके स्टूडेंट भूरी आंखों वाली।
ओ, वो फिल्मी हीरोइन की जैसी खूबसूरत दिखती थी, वही शशिकला।
स्टूडेंट्स की पढ़ाई पर ध्यान दिया करो, खूबसूरती पर नहीं।
इसमें गलती क्या है यार? खूबसूरती की तारीफ करना मेरी आदत है और मैं अभी तो जवान हूँ। अरे अपने मास्टर को मारता है।
लड़कियों की बुराई करने वाला चाहे मास्टर हो चाहे जो भी हो।
ये Venkatesh को क्या हो गया?
जूस में दारू मिलाने के कारण ये आग का गोला
लड़कियों को बुरी नजर से देखते हो,
अरे
बन गया।
छोड़ूंगा नहीं तुम्हें, तुम्हें सबक सिखा कर रहूंगा मैं।
अरे बहुत हो गया।
चुप,
एक्सक्यूज मी भाई, सुंदर मास्टर जी ने मेरी छोटी सी किताब ले ली, वो वापस नहीं दे रहे।
अरे तुझे किताब नहीं मिलेगी, जा यहां से।
स्टूडेंट किताब मांग रहे हैं और तुम मना कर रहे हो। हाँ, दे किताब, दे किताब, दे उसकी किताब।
हाँ यस, बहुत बढ़िया।
दे रहा हूँ, ये ले, दे दी आप तो ठीक है।
मुझसे इस आवाज में बात करता तेरी तो।
अरे क्यों मार रहे हो?
शराफत भेज दी क्या? तुम्हारा बीपी हाई है क्या?
BP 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 BP. Doctor uncle, तुम मेरे डॉक्टर अंकल ही हो।
मैं तुम्हारा डॉक्टर अंकल नहीं हूँ। नहीं हूँ यार।
डॉक्टर अंकल ही हो।
एक बार बोला ना नहीं हूँ।
हाँ बोल दे यार, नहीं तो बहुत मारेगा।
Same man.
Okay, मैं तुम्हारा डॉक्टर अंकल ही हूँ। बोलो क्या बात है?
मेरा दोस्त रवि किशन जब अपना पैर तुड़वा के तुम्हारे हॉस्पिटल में आया था तो तुमने क्या किया था?
क्या किया? फ्री ऑफ कॉस्ट ऑपरेशन करके उसकी दवाई का खर्च भी दिया था।
आपने दिया था?
हाँ हाँ।
हाँ हाँ। कहा था कि पैसों के बगैर मैं ऑपरेशन नहीं करूंगा और उसकी जान चली गई थी।
अरे जान ले ली उसकी।
अरे
छोड़ दे उसे, मारो मत वरना मर जाएगा।
अंकल।
कौन अंकल?
आप मेरे ग्रेट जोसेफ अंकल है ना?
ग्रेट कह रहा है मतलब वो पॉजिटिव कैरेक्टर होगा। हाँ, मैं जोसेफ अंकल ही हूँ।
आप बहुत अच्छे इंसान हैं अंकल। बचपन में जब मैं अपनी मम्मी के साथ आपके घर आता था तो आप मुझे चॉकलेट देते थे।
मैं अभी भी तुम्हें चॉकलेट दे सकता हूँ बेटा।
नहीं चाहिए अंकल।
क्यों?
इतने अच्छे इंसान होकर भी आपने ऐसी गलती क्यों कर दी?
कौन सी गलती? ऐसे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, मैं भूल गया हूँ।
भूल गए तो क्या हुआ, गलती तो गलती होती है ना। जब तक याद नहीं आएगा मारता रहूंगा, मारता रहूंगा।
तुम लोगों का ही ठीक है यार, कम से कम मैटर तो पता है, मुझे तो बिना मैटर के धो रहा है।
आपस में क्या खुसुर फुसुर कर रहे हो? मुझसे बचने की कोशिश कर रहे हो क्या?
नहीं मेरे बच्चे, सिर पर नारियल गिरने की वजह से मेरी याददाश्त चली गई थी, जरा एक क्लू दो ना।
हाँ ठीक है। तुम्हारी लड़की मेरी और मैं
बस एक दूसरे से प्यार करते थे ना?
प्यार करते थे।
हाँ हाँ।
प्यार करते थे। हाँ, ये सारी बातें मेरे दोस्त डेविड को बताकर हमारी दोस्ती में दरार पैदा की।
ये डेविड कौन है?
डेविड कौन है? जो तेरी लड़की से प्यार करता था उस डेविड को नहीं जानता? तू डेविड को नहीं जानता?
हाँ, जल्दी बंद करो, चलो चलो चलो। बाप रे,
बेकार में पिटवा दिया यार।
कोई भी दरवाजा खटखटाए खोलना मत।
बाबू मोशाय।